हेलो एवरीवन, तो AKSHU_KI_RASOI में आपका फिर से स्वागत है। आज मैं लेके आई हूँ नवरात्र स्पेशल व्रत की थाली की recipe, क्योंकि अभी नवरात्र चल रहे हैं तो व्रत का कुछ तो आपसे शेयर ही करना बनता है। तो मैंने यहाँ पर आज कुछ स्पेशल जैसे tikki बनाया है, kaddu ki kheer और दही, चटनी और यहाँ पर मिश्री। तो पता है मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ तो अलग होना चाहिए, तो यहाँ पर मैं बहुत कम घी और बहुत कम ही ऑयल में मैंने यहाँ पर जो vrat ki thali है वो तैयार की है। तो यहाँ पर हम recipe करेंगे स्टार्ट। सबसे पहले मैं बनाऊंगी kaddu ki kheer। तो यहाँ पर मैंने कद्दू को अच्छे से छील लिया था, उसका छिक्कल हटा देना है और बीज जो अंदर के रहते हैं वो भी हटा देने हैं। और फिर क्या करना है, उसको कर लेना है कद्दूकस। तो ज़्यादा मोटा मत करिएगा, बहुत पतला भी नहीं, ठीक बीच वाला मीडियम साइज़ का करिएगा। तो देखिए मैंने यहाँ पर सारा कद्दू को कद्दूकस कर लिया। कद्दू मैंने यहाँ पर 150 ग्राम के आसपास लिया है। फिर हम एक पैन में दूध ऐड करेंगे। दूध मैंने यहाँ पर 2 गिलास के आसपास लिया है। थोड़ी सी मलाई ऐड करेंगे, बहुत ज़्यादा मलाई वाला दूध नहीं लेना है। दूध, दूध में जब हमारा बॉयल आ जाएगा तब हम यहाँ पर कद्दू जो हमने कस के रखा है उसको ऐड कर देना है। सारे कद्दू को मैंने यहाँ पर ऐड कर दिया था और इसको हमें उबलने देना है। जब तक ये कद्दू अच्छे से बॉईल होगा तब तक हम यहाँ पर इसमें जो डालने वाले हैं ड्राई फ्रूट्स एंड इलायचीज वगैरह, तो मैं वो तब तक यहाँ पर प्रिपेयर कर ले रही हूँ। तो यहाँ पर हमारे कद्दू बॉईल हो रहा था, उसके लिए मैंने यहाँ पर 3 से 4 इलायचियों के जो बीज होते हैं अंदर के वो निकाल लिए थे दाने, और 4 से 5 काजू और 4 से 5 बादाम को मैंने इस तरह से खलबट्टे में डालकर इसको कूट लिया था। आप चाहें तो मिक्सिंग जार में डालकर थोड़ी देर चला सकते हैं, लेकिन इससे थोड़ा टेस्ट जो होता है ना वो ज़्यादा अच्छा आता है, मुझे इसके अच्छे लगते हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना इसी तरीके से इसको कूट लिया जाए। तो यहाँ पर हमने इसको अच्छे से पीस लिया था और मैंने इनको किया प्लेट में ट्रांसफ़र। तो यहाँ पर मैंने इसको इसमें निकाल लिया है और ये देखिए बहुत बारीक और महीन से कट कुट के तैयार हो चुके हैं। फिर हम इसमें ऐड कर देंगे kheer में इनको। जब भी हम, उम, बॉयल आ जाएगा ना तभी हम इनको ऐड कर दें ताकि साथ में पकें। जब जैसे कद्दू गलेगा तो ये भी थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पर देखिए कद्दू हमारा अच्छे से गल चुका था। मैंने 3 से 4 मिनट, अ, ड्राई फ्रूट्स डालकर इनको अच्छे से पका लिया था, बॉयल ले लिया था। ये देखिए हमारा यहाँ पर जो kheer है तो kheer हमारी रेडी हो चुकी है। अब हम बनाएंगे चटनी। तो यहाँ पर मैंने हरा धनिया ले लिया, 4 से 5 हरी मिर्च ले ली थी। थोड़ा सा हम इमली का पल्प, इमली को भिगो के रख दीजिए और फिर उसका जो पानी है वो डाल दीजिए। 1 चम्मच जीरा ऐड किया है मैंने यहाँ पर। और फिर हम यहाँ पर थोड़ा सा जो फरारी नमक होता है वो ऐड करेंगे। थोड़ा सा 1 से 2 चम्मच पानी ऐड कर देंगे और फिर इसका फाइन पेस्ट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी चटनी एकदम बनकर तैयार हो गई है। एकदम बहुत स्मूथ एंड एकदम बहुत अच्छा पेस्ट बना है। अब हमें बनानी है यहाँ पर टिक्कियाँ। तो मैंने यहाँ पर आलू को छः से सात आलू मैंने अच्छे से कद्दूकस कर लिए थे। आप चाहें तो हाथ से भी मैश कर सकते हैं। फिर मैंने इसमें धनिया पत्ता चॉप करके ऐड किया, थोड़ी सी हरी मिर्च, मसाला मैं डाल चुकी थी और सूट करना भूल गई थी, तो मैंने फिर से आपको बताने के लिए यहाँ पर मैंने नमक लिया था। और मैंने यहाँ पर गरम मसाले का पाउडर जिसमें मैंने पीस के रखा है, खासकर व्रत के लिए, जिसमें है काली मिर्च और जीरा और क्या कहते हैं थोड़ी सी लौंग। फिर उसके बाद हमने उसको डाल दिया। उसके बाद हमने यहाँ पर सो जो साबूदाना होता है उसको अच्छे से पीस लिया था। जो वाइट वाला आता है ना, वो ट्रांसपेरेंट वाला नहीं, जो वाइट कलर का होता है उसको हमने पीस लिया था मिक्सिंग जार में। तीन से चार चम्मच उसको ऐड कर दिया। उसको ऐड करने के बाद हम यहाँ पर इसको करेंगे मिक्स। अच्छे से हाथों से मिक्स करिएगा ताकि जो हमने इसमें सामान जो भी चीज़ें डाली हैं, मसाले वगैरह, वो अच्छे से मिक्स हो जाएं। अगर हाथ से नहीं कर पाए, चम्मच से ना थोड़ा सा मिक्स कम अच्छे से होता है, तो हाथ से अच्छे से मिक्स कर लीजिए दबा दबा के। उसके बाद हमने यहाँ पर tikki की प्रोसेस करनी है। फिर हमने घी लगा लेना है। हाथों पर मैंने घी लगा लिया था, देसी घी। उसके बाद थोड़ा सा एक चम्मच आलू मिक्स लेकर और इस तरीके से गोल गोल कर कर हमें यहाँ पर टिक्कियाँ बनाकर तैयार कर लेनी है। बहुत मोटी टिक्कियाँ ना बनाइएगा, क्योंकि जो खाने में ना जब कम घी में बनाते हैं तो मोटी टिक्कियाँ नहीं बनानी चाहिए, क्योंकि वो अच्छे से सिक नहीं पाती है, अंदर जो आलू का टेस्ट ही आता रहता है। तो इसलिए यहाँ पर हमारी सारी टिक्कियाँ बनकर तैयार हो गई थी। फिर मैंने यहाँ पर एक तवा रख दिया गैस पे, थोड़ा सा हम उस पर घी लगा देंगे और जो हमने टिक्कियाँ बना के रखी हैं उनको इस तरीके से दबा दबा के रखेंगे और जितनी आ जाएं उतना आप रख लीजिए, सफिशिएंट। मेरे में तो छः सात आ गई थी आराम से। आप एक एक दो दो करके भी यहाँ पर फ्राई कर सकते हैं। घी लगाते रहिए और इनको रखते रहिए। तो यहाँ पर मैंने सारी टिक्कियों को रख दिया था। फिर हमें क्या करना है, इनको थोड़ा थोड़ा प्रेस कर देना है और जो घी है ना वो बहुत कम क्वांटिटी में इस पे लगा देना है, बहुत ज़्यादा नहीं लगाना है, क्योंकि हमें व्रत में बहुत घी खाएंगे तो थोड़ा दिक्कत हो जाती है। ज़्यादा घी नहीं खाना चाहिए क्योंकि फास्ट से थोड़ा आ, मतलब दिक्कत होने लगती है कभी-कभी। तो यहाँ पर मैंने बहुत कम घी में ही टिक्कियों को फ्राई किया है। तो आप चाहें तो इनको ड्राई डीप फ्राई भी कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर सेलो फ्राई किया है। डीप फ्राई, एयर फ्राई, मतलब आपको जो अच्छा लगे आप ऐसा कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए हमने दोनों तरफ से अच्छे से उलट पलट के घी लगा के इनको फ्राई कर लिया था। और ये देखिए बिल्कुल रेड हो गई हैं, गोल्डन गोल्डन जैसी, एकदम यमी, देखने में ही यमी लग रही हैं। तो मैंने सोचा क्यों ना फिर आपको एक क्लोज़अप दे दिया जाए, तो मैंने यहाँ पर इसको दिखा दिया। तो यहाँ पर हम थाली को सजाने की बारी आती है। तो सबसे पहले हम यहाँ पर करेंगे kheer को सर्व। तो मैंने यहाँ पर जो kaddu ki kheer है उस पर ऊपर से थोड़ी सी केसर भी लगाई थी, थोड़ा अच्छा लगता है देखने में और टेस्ट भी, अगर आप उसको घोल के डालेंगे तो टेस्ट भी अच्छा आता है। तो मैंने तो ऊपर से लगा दिया था, नहीं घोल के डाली थी। kaddu ki kheer मेरी बहुत टेस्टी बनी थी। आप फिर आप इसमें मैंने ऐड किया है दही तो दही जो सिंपल दही रहता है घर में जमाया वो वही है, मैंने घर ही में जमाया था दही। उस पर मैंने थोड़ा सा धनिया पत्ता सजा दिया, फिर मैंने यहाँ पर चटनी को सर्व किया। भोग में मिश्री को ज़रूर रखना चाहिए तो मैंने यहाँ पर मिश्री रखी है भोग के लिए, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है, भगवान जी को भी कुछ मीठा पहुँच जाता है। वैसे तो मैंने kheer भी बनाई थी, लेकिन अच्छा लगता है। फिर मैंने यहाँ पर किया टिक्कियों को सर्व। तो ये देखिए, आज की ये vrat ki thali आपको कैसी लगी प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को बहुत सारा प्यार दीजिएगा और लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो हमारी ये भोग की थाली बनकर एकदम तैयार हो गई थी। Recipe कैसी लगी प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। बहुत मेहनत लगती है बनाने में और ये मेरा व्रत का पहली थाली है तो मैंने सोचा कुछ इस टाइप का बनाऊं। घर में भी मैं ऐसा ही बनाती रहती हूँ। तो ये Recipe यहाँ पर हमारी एकदम बनकर तैयार हो गई। देखिए मैंने केसर भी डाली है, आपको पास से दिखा रही हूँ। देखिए मैंने केसर इसको लगा दी थी क्योंकि kheer में केसर का टेस्ट थोड़ा अच्छा आता है। तो Recipe कैसी लगी ज़रूर बताएं। बाय बाय, जय माता की।